चाइनीज कंपनियों के प्रोडक्ट्स सबसे सस्ते हैं, लेकिन जो पहली बार में अच्छा सौदा लगता है, अंत में आपको बहुत अधिक खर्च करना पड़ेगा। आपका स्वागत है, मैं Chris Chappell हूं। यदि आप इस वर्ष सुपर बाउल में ट्यून करने वाले सौ मिलियन से अधिक लोगों में से एक थे, तो आपने यह विज्ञापन देखा होगा। ये temu नामक ई कॉमर्स साइट के लिए है। और अगर आपने इसके बारे में कभी नहीं सुना है और आप सोच रहे हैं कि सुपर बाउल के दौरान सेकंड एयरटाइम खरीदने के लिए ये लाखों डॉलर कैसे खर्च कर सकता है, तो आप अकेले नहीं हैं। मेरे द्वारा अब तक इसके बारे में सुने बिना कोई चीज इतनी बड़ी कैसे हो सकती है? ये ठीक वैसा ही है जब मुझे पिछले हफ्ते ओलिविया रोड्रिगो के बारे में पता चला। क्या मेरी उंगली नाड़ी से इतनी दूर है? बहुत सारे लोग temu के बारे में एक ही बात सोच रहे हैं। और उन्होंने क्यों सोचा कि एक लड़की गंजे लड़कों के लिए बदसूरत विग खरीदना एक विक्रय बिंदु है? इसके अलावा यदि आप एक विग खरीद रहे हैं जो दस रुपए से कम है, तो यह निश्चित रूप से बालों से बना है। आशा है कि विग रेबीज शॉट्स के साथ आता है। मुझे यकीन नहीं है कि वो या एडम्स परिवार शैली के जूते खुद सीढ़ियों से नीचे चलते हुए निराला थे। मुझे हालांकि कहना है, ये कंपनी का प्रतिनिधित्व करता है। उनकी टैगलाइन एक अरबपति की तरह खरीदारी करें है, और यदि आप उनकी वेबसाइट देखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि क्यों। इस पर बहुत सी अजीबोगरीब सस्ती और अजीब चीजें हैं। केवल बीस डॉलर के साथ आप जूते की एक जोड़ी खरीद सकते हैं, एक बत्तीस इन माइनस एक screw driver set, wireless earbuds, मोजे के पांच जोड़े और यह जो कुछ भी है। अब तक का सर्वश्रेष्ठ बीस डॉलर निवेश। अगर इस तरह अरबपति खरीदारी करते हैं तो ये बताता है कि क्यों। वे सब बहुत अजीब हैं। आप ये प्यारा गोल बिल्ली तकिया चाहते थे? ठीक है, तुम यहां जाओ। और यह क्या है? यदि आप इसे अपने क्रश को देते हैं तो वे नहीं जान पाएंगे कि यह छेड़खानी थी या धमकी। temu वास्तव में एक वास्तविक कंपनी है जिसे पिछले साल अमेरिका में स्थापित किया गया था। हालांकि इसकी मूल कंपनी पी डी डी होल्डिंग्स चीनी है। ये लोकप्रिय चीनी ई कॉमर्स साइट पिंडोडो का भी मालिक है, जो दो हज़ार पंद्रह के बाद से है। temu ने अपनी वेबसाइट पर दावा किया है कि यह कंज्यूमर टू मैन्युफैक्चरर मॉडल का उपयोग करती है, जहां उपभोक्ता एक विचार के साथ आते हैं और इसे बनाने के लिए एक कंपनी प्राप्त करते हैं। मैं यहां उनके बिजनेस मॉडल में बहुत ज्यादा नहीं जा रहा हूं, लेकिन मुझे बताएं कि क्या आप चाहते हैं कि हम चीनी ई कॉमर्स साइट कैसे काम करते हैं, इस पर एक एपिसोड करें, या यदि आप चाहते हैं कि हम इस पर एक एपिसोड करें कि किस तरह का मनोरोगी वास्तव में इस खौफनाक बिल्ली उत्पीड़न उपकरण को खरीदेगा। temu का दावा है कि उसके पास दुनिया भर के आपूर्तिकर्ता हैं। हालांकि temu बहुत सारे उपभोक्ता लक्षित सामान बेच रहा है जो दो दशकों से चीन में बना है। अंतर यह है कि उन वस्तुओं को walmart और टारगेट जैसी कंपनियों द्वारा बेचा जाता था। ये स्पष्ट प्रतीत होता है कि चीन में पिंडोडो के सभी संपर्कों के साथ अधिकांश विक्रेता चीन से हैं। temu सिर्फ पिंडुओडुओ नहीं है जो अमेरिकी बाजार में अपने पैर जमाने की कोशिश कर रहा है।
वो इस प्रक्रिया में amazon और walmart जैसी अमेरिकी कंपनियों को बाहर करने की कोशिश कर रहा है। कथित तौर पर temu के पास पहले से ही walmart या amazon की तुलना में अपने ऐप के अधिक डाउनलोड हैं, जो इस बिंदु पर लगभग पाँच महीनों के लिए अस्तित्व में होने पर विचार करते हुए अच्छी तरह से नहीं चलते हैं। और मुझे पता है कि आप में से कुछ सोच रहे होंगे, रुको, क्या तुम मुझे walmart और amazon के लिए बुरा महसूस कराने की कोशिश कर रहे हो? मुझे पता है कि वे भयानक हैं, लेकिन ये खुश होने जैसा होगा कि आपके शहर में भालू के जाल को हटा दिया गया और उसकी जगह बारूदी सुरंगें लगा दी गईं। हालांकि यह किसी उद्योग को बाधित करने वाले तकनीकी स्टार्टअप की एक और कहानी नहीं है। जब चीनी कंपनियां एक बाजार में प्रवेश करती हैं तो ये समान आधार पर प्रतिस्पर्धा करने और योग्यता के माध्यम से जीतने के लिए नहीं होती है। वे व्यवसाय के लिए एक स्लैश एंड बर्न दृष्टिकोण का उपयोग करते हैं जो उन्हें कई अवैध सरकारी सब्सिडी और छायादार व्यवसाय प्रथाओं के कारण पूरे बाजार पर कब्जा करने की अनुमति देता है। ब्रेक के बाद मैं और समझाऊंगा। वापसी पर स्वागत है। यदि आप सोच रहे हैं कि जे डी डॉट कॉम, alibaba और पिंडोडो जैसी चीनी ई कॉमर्स साइटें इतनी सस्ती चीजें कैसे बेच सकती हैं, तो ऐसा इसलिए है क्योंकि वे एक समान मैदान पर नहीं खेल रहे हैं। चीन में बने अधिकांश उत्पाद सस्ते होते हैं क्योंकि स्पष्ट होने के अलावा चीनी सरकार उन्हें एक टांग दे रही है। उदाहरण के लिए, चीन अपनी मुद्रा के मूल्य को स्वाभाविक रूप से बढ़ने और गिरने नहीं देता है। इसका मतलब है कि युआन कृत्रिम रूप से कम रहता है ताकि चीन में बनी चीजें दूसरे देशों में कम कीमत पर बेची जा सकें। ये चीनी कंपनियों के मुनाफे के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन पिछले कुछ दशकों में इसने अन्य देशों के विनिर्माण को इस हद तक मिटा दिया है कि दुनिया भर के उपभोक्ता अब चीन पर निर्भर हैं। जो कहने जैसा है, हाँ, ये बारूदी सुरंगें महान नहीं हैं, लेकिन कम से कम वे उन सभी भालू जालों से सस्ती हैं। एक और तरीका है कि चीन कम लागत वाले श्रम के माध्यम से लागत कम रखता है। कभी कभी मुक्त श्रम श्रम प्रणाली के माध्यम से चीन की पुनः शिक्षा कैदियों को बहुत कम या बिना वेतन के चीजें बनाने के लिए मजबूर करती है और उन सामानों को दुनिया भर में भेजा जा रहा है, जो सुनने में बुरा लगता है, लेकिन भगवान का शुक्र है कि सभी चीनी कैदी वहां रहने के लायक हैं और उन्हें बिना किसी अच्छे कारण के दंडित नहीं किया जा रहा है। लड़का, वो बुरा होगा, है ना? हम जानते हैं कि चीन जेल श्रम का उपयोग कर रहा है क्योंकि दो हज़ार बारह में चीन के एक कैदी के एक एस ओ एस नोट ने तब सुर्खियां बटोरी जब ओरेगन की एक महिला ने उसे अपने हैलोवीन की सजावट में पाया। इसने कहा, यदि आप वास्तव में कुछ डरावना देखना चाहते हैं तो आपको ये देखना चाहिए कि वे हमारे साथ कैसा व्यवहार कर रहे हैं। ठीक है, नोट में वास्तव में ऐसा नहीं कहा गया था, लेकिन आप सभी को चीनी असंतुष्टों को मेरी सलाह है कि जब आप अपनी मूल भाषा में मदद के लिए एक हताश नोट लिखने के लिए अपने जीवन को जोखिम में डालते हैं तो कम से कम इसे मजेदार बनाने की कोशिश करें। अमेरिकी सरकार ने जबरन श्रम से बने उत्पादों पर प्रतिबंध लगाने की कोशिश की है, ज्यादातर झिंजियांग क्षेत्र से, जहां चीनी कम्युनिस्ट पार्टी उइगर जातीय अल्पसंख्यकों के लोगों को सता रही है।
Beijing's central planners pay companies in eastern China to open factories in Xinjiang and train Uyghur workers, and the Xinjiang local government gets paid to build factories near Uyghur detention camps.
I actually interviewed a number of former detainees who were put to work. Their communications were monitored. They were paid in a year what they should have been paid in a month.
इसलिए पश्चिमी कंपनियां जो अपने कर्मचारियों को किसी भी प्रकार का उचित वेतन देती हैं, उनके लिए चीन के दास श्रम के साथ प्रतिस्पर्धा करना कठिन होगा। क्या आप जानते हैं कि amazon अपने कर्मचारियों के साथ जिस तरह से व्यवहार करता है, उसकी तुलना में आपको कितना बुरा लगता है? उनके ड्राइवरों को गेटरेड की बोतलों में पेशाब करना पड़ता है। तो क्या हुआ? कम से कम वे गेटरेड खरीद सकते हैं, वही पर्यावरण के लिए जाता है। अच्छी तरह से लागू किए गए पर्यावरणीय नियम प्रदूषण को महंगा बनाते हैं और इससे अमेरिका और यूरोप में कंपनियों के लिए विनिर्माण लागत बढ़ जाती है। चीन की किताबों में बहुत सारे पर्यावरण कानून हैं, लेकिन उन्हें अक्सर लागू नहीं किया जाता है। इस तरह चीन का लगभग साठ प्रतिशत भूजल प्रदूषित हो गया। और बीजिंग के आसपास की हवा ऐसी कैसे दिख सकती है? बीजिंग के निवासी देख रहे हैं कि ओहायो के पूर्वी फिलिस्तीन में जहरीली रेल दुर्घटना के पास लोग कैसे प्रतिक्रिया दे रहे हैं और सोच रहे हैं, पहली बार दो हज़ार साठ तक कार्बन न्यूट्रल होने के बारे में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी चाहे जो भी कहे, वे वास्तव में केवल कम लागत वाली बिजली पैदा करने से संबंधित हैं। यही वजह है कि चीन अभी भी कोयला संयंत्रों का निर्माण कर रहा है। एक और तरीका है कि cCP चीनी कंपनियों के साथ प्रतिस्पर्धा करना कठिन बना देता है, वो है सब्सिडी। सरकार को उन उद्योगों में ऊर्जा और भूमि जैसी चीजों के लिए सब्सिडी देने के लिए जाना जाता है जिन्हें वो बढ़ावा देना चाहती है। जब चीन ने दो हज़ार के दशक की शुरुआत में इस्पात को एक रणनीतिक उद्योग के रूप में पहचाना, तो उसकी सरकार ने बड़े पैमाने पर सब्सिडी के साथ इस्पात उत्पादन में वृद्धि की। दो हज़ार से मध्य दो हज़ार सात तक चीनी स्टील के लिए कुल ऊर्जा सब्सिडी सत्ताईस दशमलव एक अरब डॉलर तक पहुंच गई और यह रूढ़िवादी अनुमान हिमशैल का सिरा हो सकता है। चीन ने अंतर्राष्ट्रीय बाजार को सस्ते स्टील से भर दिया, जिससे अन्य देशों के लिए उनके खिलाफ खड़ा होना मुश्किल हो गया। लाक्षणिक रूप में और सचमुच यार, वो कुछ सस्ता स्टील है। परिणामस्वरूप बहुत सारे अमेरिकी निर्माता कारोबार से बाहर हो गए, इस हद तक कि अमेरिकी सरकार ने इसे राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा बताया। चीन के स्टील डंपिंग ने विश्व व्यापार संगठन के नियमों का उल्लंघन किया, इसलिए अमेरिका ने चीन पर एंटी डंपिंग और एंटी सब्सिडी टैरिफ लगाए, जिसे चीन वहन कर सकता है क्योंकि वे अपने कर्मचारियों को भुगतान न करके जो पैसा बचा रहे हैं। चीन का एक और फायदा यह है कि वो अपना शोध और विकास करने के बजाय, जिसमें बहुत पैसा लगता है, वो सिर्फ दूसरे देशों की तकनीक चुराता है। चीन की बौद्धिक संपदा की चोरी से अकेले अमेरिका को हर साल सैकड़ों अरब डॉलर का नुकसान होता है, और जबकि उसमें से कुछ चीन के अंतरिक्ष कार्यक्रम जैसी चीजों को आगे बढ़ाने में जाता है। इसका उपयोग सस्ते नॉक ऑफ बनाने के लिए भी किया जाता है जो उपभोक्ताओं को मूल उत्पादों से दूर कर देते हैं। आप जानते हैं कि कॉलेज में ये कितना कष्टप्रद था जब आप एक परियोजना में समय और प्रयास का एक गुच्छा लगाते हैं, तब समूह का एक सदस्य अंतिम समय पर इसका श्रेय लेने के लिए दिखा। ठीक है, चीन को ये पसंद है, केवल वे आपके समूह में नहीं हैं।
और वे दास श्रम का उपयोग करते हैं। इन सबसे ऊपर, जब आप temu पर किसी उत्पाद का ऑर्डर देते हैं तो डाक खर्च कृत्रिम रूप से कम होता है। चीन से सैन फ्रांसिस्को तक एक पैकेज की शिपिंग की कीमत एल ए से सैन फ्रांसिस्को तक शिपिंग की तुलना में कम है। ये यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के साथ एक समझौते के कारण है। आप देखिए, चीन को एक विकासशील देश के रूप में वर्गीकृत किया गया है, इसलिए यह विकसित देशों की तुलना में कम डाक दरों का आनंद लेता है। इसका मतलब है कि अमेरिका और यूरोप को चीन के सस्ते शिपिंग में सब्सिडी देनी होगी। अमेरिकी डाक सेवा को हर साल इससे लाखों डॉलर का नुकसान होता है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि पोस्ट ऑफिस लगातार दिवालिया क्यों हो रहा है, सभी सामान्य अक्षमताओं के अलावा ये चीन की भी गलती है, तो चीन के कम वेतन वाले श्रम, खराब पर्यावरण संरक्षण, सरकारी सब्सिडी, बौद्धिक संपदा की चोरी और सस्ते शिपिंग के साथ विदेशी कंपनियों के लिए चीन के साथ प्रतिस्पर्धा करना वास्तव में कठिन है। temu जैसी वेबसाइटें वास्तव में एक अच्छे सौदे की तरह लग सकती हैं जब आपको अत्यधिक सस्ते में बहुत सारी चीजें मिल रही हों, लेकिन ये लंबी अवधि के लिए भारी लागत पर आती हैं और ये लागत अन्य देशों की अर्थव्यवस्थाओं को नष्ट कर रही है। इसलिए यह एक खतरा है। तो आप temu जैसी जगहों से सस्ते चीनी उत्पादों के बारे में क्या सोचते हैं? हमें नीचे दी गई टिप्पणियों में बताएं और यह सुनिश्चित करना सुनिश्चित करें कि एल्गोरिथम की तरह बहुत प्यार करता है। और याद रखें, China Uncensored को मुख्य रूप से आप जैसे दर्शकों का समर्थन प्राप्त है। क्राउडफंडिंग साइट पैट्रियन पर आप प्रति एपिसोड कम से कम एक डॉलर के लिए हमारा समर्थन कर सकते हैं, या अनन्य social media site local show का समर्थन करने वाले दर्शकों के लिए धन्यवाद। मैं प्रत्येक एपिसोड के अंत में उनके सवालों का जवाब देता हूं। आज का सवाल स्थानीय लोगों पर किमुनरियू से आता है, जो पूछता है, चीन हमारी बौद्धिक संपदा कैसे लेता है? वे इसका उपयोग कैसे करते हैं? और मुझे आशा है कि आप लोग cCP के बारे में प्रचार करने के लिए यूट्यूब पर बने रहेंगे। आसपास रहने के लिए धन्यवाद। किमोनरियू, चिंता न करें, हम कहीं जाने की योजना नहीं बना रहे हैं। तो चीन I P चोरी का उपयोग कैसे करता है? कई सालों से cCP ने विदेशी कंपनियों को चीनी कंपनियों के साथ संयुक्त उद्यम बनाने के लिए मजबूर करके विदेशी तकनीक की चोरी की है, अगर वे चीनी बाजार तक पहुंच चाहते हैं। कई मामलों में इसका मतलब है कि चीनी कंपनी को विदेशी कंपनी के व्यापार रहस्यों तक पहुंच प्राप्त होती है। cCP को औद्योगिक जासूसी के जरिए व्यापार रहस्य भी मिलते हैं, हैकिंग और प्रशासनिक स्वीकृतियां। अगर विदेशी कंपनियां तकनीकी रहस्यों को सौंपने से इनकार करती हैं, तो सरकार अक्सर चीनी कानून के उल्लंघन की जांच के बहाने उनके कार्यालयों की पुलिस छापेमारी करेगी। यह ऐसा है जैसे उन्होंने देखा कि वाटरगेट के दौरान निक्सन ने क्या किया और सोचा उसकी एकमात्र गलती काफी दूर नहीं जा रही थी। तो चीन इस I P चोरी का उपयोग किस लिए करता है? अच्छा, सब कुछ। ये temu पर दस रुपए में नॉक ऑफ यीजीज बेचने जितना छोटा हो सकता है, या यह विदेशी फर्मों को दिवालियेपन की ओर ले जा सकता है ताकि वे पूरे उद्योग को अपने कब्जे में ले सकें।
ऐसा ही हुआ जब एक चीनी राज्य के स्वामित्व वाली पवन टरबाइन निर्माता सिनोवेल ने एक अमेरिकी कंपनी से व्यापार रहस्य चुरा लिया। सिनोवेल ने अमेरिकी कंपनी ए एस एम सी के साथ आठ सौ डॉलर मिलियन का अनुबंध किया, लेकिन फिर उन्होंने उनकी तकनीक चुरा ली और उन्हें भुगतान करने से मना कर दिया। यह मामला असामान्य था, हालांकि सिनोवेल पर वास्तव में मुकदमा चलाया गया था और अमेरिकी अदालत में व्यापार रहस्य चुराने का दोषी पाया गया था। लेकिन ए एस एम सी को पहले ही एक अरब डॉलर की संपत्ति का नुकसान हो चुका था और उसे सात सौ कर्मचारियों की छंटनी करनी पड़ी थी। जरूर, सिनोवेल को ए एस एम सी को करोड़ों डॉलर का भुगतान करना पड़ा, लेकिन अंत में वे अभी भी व्यवसाय में हैं और उन्होंने चीन को अक्षय ऊर्जा बाजार पर कब्जा करने में मदद करने के लिए आवश्यक तकनीक प्राप्त कर ली है। तो कुल मिलाकर यह अभी भी cCP की जीत थी। आपके प्रश्न के लिए धन्यवाद किमोन रियू, और स्थानीय लोगों पर बिना सेंसर किए चीन का समर्थन करने के लिए। यदि आप पहले से समर्थक नहीं हैं तो स्थानीय लोगों पर हमसे जुड़ें। एक छोटे से मासिक योगदान के लिए आप मेरे, मैट और शैली के साथ सीधे चैट कर सकते हैं और हमारे अपने सोशल मीडिया स्पेस में चीन के अन्य बिना सेंसर वाले प्रशंसकों के साथ चैट कर सकते हैं। लिंक नीचे है। एक बार फिर मैं Chris Chappell हूं। देखने के लिए धन्यवाद।